What's up everyone, welcome back to the channel. तो गाइस मुझे बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे कि सर एक बार CUET का कंप्लीट डिटेल दे दो, दो दिन रह गए हैं फॉर्म फिलिंग करने के। तो हेयर्स the video. इसके अंदर मैं आपको एक बार रिमाइंडर दे दूं कि CUET का फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट जस्ट दो दिन के बाद आ गई है। उसके साथ साथ बच्चों it is very important to fill your CUET form. मैं आपको इसमें यह भी बताऊंगा कि किस तरीके से आपको पूरा फॉर्म फिल करना है स्टेप बाय स्टेप। तो it is going to be very important, बहुत ध्यान से देख लो, अपने फॉर्म्स फिल कर लो ताकि आपको बाद में कोई प्रॉब्लम ना आए किसी भी अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए। चलिए जल्दी से let's begin. तो मैं बहुत बेसिक से शुरू करता हूं बच्चों। अगर आप लोगों को इंडिया में किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है for any of your bachelors और मास्टर्स डिग्री आफ्टर ट्वेल्थ, तो फिर उस सिनेरियो में आपको CUET एक एंट्रेंस एग्जाम होता है जिसके थ्रू ही आपको एडमिशन मिलेगा। मतलब कोई भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आती है, उसके अंदर अगर आपको एडमिशन लेना है तो वहां पे जाने के लिए आपका ट्वेल्थ का परसेंटेज नहीं चलेगा, वहां पे हमें चाहिए CUET का score. Sir what is this CUET? CUET का बच्चे एग्जाम होता है जो पिछले दो साल से कंडक्ट कराया जा रहा है, इस साल ये थर्ड ईयर होने वाला है। अब CUET का रजिस्ट्रेशन करने के लिए लास्ट के दो दिन बचे हैं, तो this is a wake up call कि जिन भी बच्चों ने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करा है और वो दिल्ली यूनिवर्सिटी या किसी भी अच्छी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो अपना फॉर्म फिल कर लें। अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि आपको फॉर्म कैसे फिल करना है। तो आप इन स्टेप्स को लिख भी सकते हो या फिर आप साथ-साथ किसी पीसी या लैपटॉप पे लॉगिन करके या ओपन अप करके इंटरनेट स्टार्ट कर सकते हो फॉर्म फिल करना। ठीक है, आइए जी शुरू करते हैं बच्चों। सबसे पहले CUET का अगर आपको फॉर्म फिल करना है तो तीन स्टेप्स में फॉर्म फिल होगा। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने का मतलब है कि बेसिकली आपको अपना अकाउंट बनाना है जिसके अंदर आपको अपनी बेसिक डिटेल्स लिखनी है, आपकी ईमेल और आप पासवर्ड डाल के एक अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। इस अकाउंट में ही सारी चीज़ें भरी जाएंगी। उसके बाद आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। एप्लीकेशन फॉर्म में आप बताओगे कि आप कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ को अप्लाई कर रहे हो, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स के लिए अप्लाई कर रहे हो, वो आप यहाँ पे फिल करोगे। उसके बाद बच्चों आप एग्जाम फीस भरोगे। एग्जामिनेशन फीस के लिए बच्चों आपको ध्यान रखना है कि शुरू के तीन सब्जेक्ट्स के लिए हज़ार रुपये फीस है और उसके बाद हर सब्जेक्ट की चार सौ रुपये फीस रखी गई है। ठीक है, मतलब आप जितने भी सब्जेक्ट्स लोगे, सब्जेक्ट्स कौन-कौन से लेने हैं, कैसे लेने हैं, वो मैं आपको अभी इसी वीडियो के लास्ट में बताता हूँ। ठीक है, तो ये तीन स्टेप्स हैं जिसपे सारा का सारा काम होगा। अब हमारे CUET की प्रिपरेशन के लिए हम लोगों ने एक सेपरेट चैनल भी बनाया है CUET, CUET के लिए, जिसपे हम लोग अब बोर्ड्स के बाद एक्टिव हो जाएंगे। CUET का सारा का सारा कंटेंट बच्चों उसी चैनल पे आएगा, तो आप कृपया करके उस चैनल को सब्सक्राइब करें। जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उसी चैनल पे सारा कंटेंट CUET से रिलेटेड आने वाला है। इस चैनल पे CUET की ये फर्स्ट और लास्ट वीडियो रहेगी इस साल के लिए। ठीक है जी, चलो अब सर फॉर्म फिल कैसे करना है, आओ मैं आपको फॉर्म फिल करना सिखाता हूं। सबसे पहले बच्चों आपको क्या करना है, step number one is your registration. सबसे पहले आपको अपना रजिस्टर करना है ना वहां पे। तो रजिस्ट्रेशन में बच्चों आप सीधा सीधा इस वेबसाइट पे जाओगे गूगल पे, exam dot N T A dot A C dot in, ठीक है। जब आप इस वेबसाइट पे जाओगे तो आपको बिल्कुल लेफ्ट साइड पे सबसे नीचे लिखा हुआ मिलेगा रजिस्टर करें एज अ न्यू कैंडिडेट, है ना, क्योंकि आप पहली बार फॉर्म फिल कर रहे हो तो आप वहां रजिस्टर करोगे as a new candidate. Okay, new candidate में रजिस्टर करने के बाद आप वहां पे नीचे टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, उनको I agree करोगे और प्रोसीड का बटन दबाओगे, जैसे आप बिना पढ़े अभी तक बहुत सारी बार कर चुके हो, ठीक है। फिर उसके बाद बच्चों आपके पास वहां पे रजिस्टर करने के बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे, जैसे आपके पास आधार कार्ड है, या आप A B C I D से करना चाहते हो, या आप पैन नंबर से करना चाहते हो, बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे। लेकिन जो बेस्ट ऑप्शन होता है वो होता है हमारे पास आधार नंबर या फिर आधार कार्ड। अब इसमें एक चीज़ मैंडेटरी है, एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो आपका आधार है उसके साथ आपका फ़ोन नंबर लिंक होना चाहिए, तभी आपके पास उस फ़ोन नंबर पे ओटीपी वगैरह जाएगा। तो अगर आपका फ़ोन नंबर उस आधार के साथ लिंक नहीं है तो कृपया करके अपना आधार के साथ फ़ोन नंबर लिंक करा लो फटाफट से, 24 से 48 आवर्स में हो जाता है, क्विकली हो जाएगा। आधार नंबर आप वहां पे डालोगे, ठीक है। फिर आप फिल करोगे वहां पे आधार नंबर और वो आपके पास एक ओटीपी भेजेगा। ओटीपी क्यों भेजेगा? Just KYC, know your customer. OTP जैसे ही आप वहां पे फिल करोगे तो वो अब आपसे आपकी डिटेल्स मांगेगा। अब डिटेल्स में आपको क्या फिल करना है, बहुत बेसिक बेसिक डिटेल्स हैं, जैसे आपका नाम क्या है, फादर्स नेम क्या है, मदर्स नेम क्या है, जेंडर क्या है, नेशनैलिटी इंडिया भर दोगे। आइडेंटिटी टाइप में बच्चों आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे कि आप किसी भी आइडेंटिटी से वहां पे रजिस्टर कर सकते हो, लेकिन अगर आप ट्वेल्थ क्लास के बाद एग्जाम दे रहे हो तो आप वहां पे भरना क्लास ट्वेल्थ एडमिट कार्ड, ठीक है, क्योंकि आपके पास क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड होगा, बेस्ट आइडेंटिटी टाइप आपके लिए अभी रहेगा। उसके बाद आपसे आइडेंटिटी नंबर मांगेगा, तो एडमिट कार्ड पे एक डिटेल नंबर दिया होता है, उस नंबर को आप वहां पे फिल कर देना, ठीक है। उसके बाद बच्चों फिर वो आपसे एड्रेस मांगेगा। अब एड्रेस अपना बहुत ध्यान से भरना, बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। उसमें आपका हाउस नंबर, लोकेलिटी, लोकेलिटी का मतलब एरिया कौन सा है, अगर किसी का हाउस नंबर नहीं है तो वो लोकेलिटी वाला पार्ट ही हाउस नंबर में ही भर देना। कंट्री, स्टेट कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है और आपका पिन कोड, ठीक है। पिन कोड बहुत ध्यान से भरना, हर डिस्ट्रिक्ट का एक पिन कोड होता है, वो आपको वहां पे फिल करना है सही तरीके से, सही है। जब आप ये फिल कर दोगे तो फिर बच्चों वो आपसे मांगेगा आपका ईमेल एड्रेस, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट डिटेल है। ईमेल एड्रेस वो डालना जिसपे एक्टिव रहो, जिसपे सारी चीज़ें आ पाए, कोई भी चेंजेस होंगे तो आपके ईमेल पे आएंगे, तो ईमेल बहुत ध्यान से फिल करना। फिर अपना मोबाइल नंबर फिल करना, फिर आप अपना ऑल्टरनेटिव मोबाइल नंबर भी फिल कर देना, ठीक है। ये सब फिल करने के बाद जब आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आप देखोगे कि सब कुछ अगली स्लाइड पे ऑटो फिल होके आ जाएगा, क्योंकि वहां पे आपकी सारी चीजें ऑटोमेटिकली फिल्ड होंगी अगले पेज पे, जो आपका नाम, डिटेल्स जो भी आपने ऊपर भरी है सब ऑटोमेटिकली फिल हो जाएंगी। उसको एक बार रीचेक कर लेना कि कहीं कुछ चेंजेस तो नहीं है। फिर वो आपको बोलेगा कि भैया अपना पासवर्ड बना लो।
तो आपको पासवर्ड बनाना है। अब सर पासवर्ड कैसे बनाना है, एक अच्छा पासवर्ड कैसे बनेगा? तो बेटा एक कैपिटल लेटर यूज करना, एक स्मॉल लेटर यूज करना, एक स्पेशल कैरेक्टर यूज करना और एक नंबर यूज कर लेना, ठीक है। जैसे मैं बोलूंगा कि सर मुझे अपना पासवर्ड बनाना है तो मैं आर बड़ा बनाऊंगा, फिर मैं अपना नाम लिखूंगा, ठीक है, तो कैपिटल भी हो गया, स्मॉल भी हो गया, फिर मैं लगाऊंगा एट the rate और फिर मैं कोई भी नंबर लगा दूंगा वन टू थ्री फोर। तो ये मेरा पासवर्ड बन गया, जो एक अच्छा पासवर्ड हो जाएगा। तो प्लीज ध्यान रखना, कोई भी आप इस तरीके से पासवर्ड बना सकते हो, एक capital letter, small letter, special character, numeric value, ये चारों चीजें उसमें होनी जरूरी है। पासवर्ड आपका तेरह लेटर से बड़ा नहीं बनेगा, तो थर्टीन के छोटा छोटा ही बनाना, ठीक है। फिर तुम लोग को वहां पे करना है कंफर्म पासवर्ड। जब आप कंफर्म करोगे तो फिर वो आपसे मांगेगा एक सिक्योरिटी क्वेश्चन। सिक्योरिटी क्वेश्चन का क्या मतलब है कि भैया अगर इन केस आप भूल जाते हो तो आपका सिक्योरिटी क्वेश्चन, उसमें बहुत बेसिक बेसिक चीज़ें हैं कि आपका पहला स्कूल कौन सा है, वही मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप वही भर दो, अपना स्कूल का नाम तो कोई नहीं भूलता यार, ठीक है। फिर उसके बाद वो आपसे मांगेगा एक सिक्योरिटी पिन, जो कि सिक्योरिटी पिन आपके पास ईमेल आईडी पे आपकी चेक करना है, आपको वहां पे आया होगा, भर देना। फिर आपको करना है वेरीफाई ऑल द डिटेल्स, सारी डिटेल्स एक बार वेरीफाई करो and you will say send OTP. फिर आपके पास फिर से एक ओटीपी आएगा, ठीक है। ओटीपी को आप जैसे फिल करोगे तो आपका ये वाला काम हो जाएगा समाप्त। उसके बाद हम चलेंगे बच्चों किस चीज के ऊपर, देन आपके पास आना है अब एप्लीकेशन फिलिंग, यानी रजिस्ट्रेशन वाला काम आपका डन हो गया। Step number one is done, registration done हो गया। अब आपको एप्लीकेशन फिल करनी है कि भैया मैं CUET में बैठना चाहता हूं, मेरी एप्लीकेशन रखो। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपका एप्लीकेशन नंबर डालना होगा। सर ये एप्लीकेशन नंबर कहाँ पे आएगा? बेटा ये आपकी मेल पे आया होगा, जो आपने रजिस्ट्रेशन करा है ना, आपकी ईमेल पे एक पूरा प्रॉपर आपको एक तरीके का डॉक्यूमेंट मिलेगा जिसमें आपका एप्लीकेशन नंबर लिखा होगा। एप्लीकेशन नंबर डालना, फिर आप अपना पासवर्ड भरना, जो आपने अभी पीछे पासवर्ड बनाया है ना, वो पासवर्ड यहाँ पे फिल कर देना। फिर आप फिर से करोगे I agree. फिर आपसे वो कुछ बेसिक डिटेल्स पूछेगा, जैसे आपकी कैटेगरी क्या है, अगर आप जनरल हो, S C, S T, O B C, जो भी कैटेगरी है वो आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। पीडब्ल्यूडी में येस और नो वो आपको फिल कर देना है। सर ये पीडब्ल्यूडी क्या है? बेटा पर्सन विद डिसेबिलिटी, अगर पर्सन विद डिसेबिलिटी है तो वो येस या नो यहाँ पे फिल करेंगे, ठीक है। डोमिसाइल में आपको अपना स्टेट भरना है, बेसिकली डोमिसाइल में आपको अपना स्टेट भरना है, आपका कौन सा स्टेट है, जैसे मेरा यूपी तो मैं उत्तर प्रदेश भर दूंगा। उसके बाद आपकी मदर एंड फादर डिटेल्स मांगेगा, जैसे आपकी मदर एंड फादर का ऑक्यूपेशन क्या है, उनकी एजुकेशन क्या है, उनकी इनकम क्या है, तो ये आपसे डिटेल्स वहाँ पे लेगा। मदर एंड फादर डिटेल्स आपको वो फिल कर देनी है, ठीक है। आप अपने हिसाब से ये चीज़ें फिल कर सकते हो। फिर आपसे कुछ बेसिक क्वेश्चंस पूछेगा कि ट्विंस तो नहीं हो आप, येस और नो, डायबिटिक तो नहीं हो, मीडियम ऑफ स्टडी आपका क्या रहा है, तो सारे मैक्सिमम you, uh, C B S E से ही होते हैं हमारे, या यूपी बोर्ड के कुछ बच्चे होते हैं, तो वो यहाँ पे मीडियम ऑफ स्टडी लिख देंगे, इंग्लिश या हिंदी या जिसमें भी वो अभी तक पढ़ते आए हैं। Place of residence is very important बच्चों, अर्बन एरिया है या रूरल एरिया है, आपको यहाँ पे अपने हिसाब से फिल करना है कि आप अर्बन एरिया से बिलोंग करते हो या रूरल एरिया से बिलोंग करते हो, ठीक है बच्चों। तो ये भी आपका डन हो जाएगा।
उसके बाद बच्चों एक चीज और ध्यान रखना, कहीं पे जाके आपसे ये स्कूल कोड मांग सकता है, तो स्कूल कोड में बेसिकली वहां पे आपको आपका डिस्ट्रिक्ट का ही कोड भर देना है, वो आपका वहां पे काम करेगा बराबर, ठीक है जी। इसके बाद बच्चों आपसे कोटा कैटेगरी पूछेगा। कोटा कैटेगरी में क्या क्या जाता है कि बिलो पॉवर्टी लाइन तो नहीं हो, डिफेंस का कोटा तो नहीं है, स्पोर्ट्स कोटा तो नहीं है, कश्मीरी माइग्रेंट तो नहीं हो, एनसीसी कोटा तो नहीं है, यूनिवर्सिटी एम्प्लॉय का कोई कोटा तो नहीं है। तो अगर है तो येस करना, नहीं है तो वहां नो कर देना, ठीक है। उसके बाद फिर आपसे पूछेगा बेसिक क्वालिफिकेशंस आपकी, जिसमें आपसे टेंथ क्लास की डिटेल्स भरवाएगा, फिर आपसे ट्वेल्थ क्लास की डिटेल्स भरवाएगा। वो स्कूल पिन में आपको बता रहा था ना, वो इसमें मांगेगा। तो टेंथ आप पास कर चुके होगे तो आप इसके अंदर अपना पास्ड लिख दोगे। इसमें फिर आपसे वो आपका पासिंग ईयर पूछेगा, वो भर दोगे। इसमें फिर आपसे वो आपका रोल नंबर पूछेगा, आप अपना रोल नंबर डाल दोगे। फिर वो आपसे पूछेगा कि भैया आपके मार्क्स किस में आए थे, सीजीपीए में आए थे या परसेंटेज में आए थे, तो आप वहां पे परसेंटेज भर दोगे। फिर वहां पे आपको ऑप्शन देगा maximum marks and marks obtained. तो मैक्सिमम में आप 500 भरोगे, आपके जितने भी नंबर आए, सपोज 400 नंबर आए थे तो यहाँ आप 400 भर दोगे, ठीक है। इस तरीके से टेंथ की कोई डिटेल्स है वो आप डाल देना, ओके। उसके बाद ट्वेल्थ की डिटेल्स बच्चों, ट्वेल्थ में आप अपीयरिंग भरोगे। अपीयरिंग में वो आपसे बोर्ड पूछेगा आपका कौन सा बोर्ड है, तो अगर आप सीबीएसई हो तो आप सीबीएसई भर दोगे। बहुत ध्यान से भरना, central board of secondary education, ठीक है, ये सीबीएसई है आपका, जो भी बोर्ड है वो आपको वहां पे फिल कर देना है। सही हो गया बच्चों। उसके बाद फिर आप आगे बढ़ोगे। अब आया सबसे important step, that is university selection. Sir मुझे कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज लेनी है, तो बच्चों वहां पे ऐसा ऑप्शन आएगा यूनिवर्सिटी कोर्स ऐड। तो आपको एक ऐड नहीं करनी, आप मल्टीपल यूनिवर्सिटीज ऐड कर सकते हो, जितनी आप यूनिवर्सिटीज चाहो उतनी आप ऐड कर सकते हो। पूरी लिस्ट है, आप उसके अंदर देख लेना आपके आसपास कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज हैं जिसमें आप जाना चाहते हो, एडमिशन लेना चाहते हो। मैंने यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हैं, जैसे कि सबसे पहला प्रेफरेंस आपका हो सकता है दिल्ली यूनिवर्सिटी डीयू, उसके बाद BHU Banaras Hindu university, Allahabad university, Guru Gobind Singh Indraprastha university, Punjab university, JNU Jawaharlal Nehru university, Chandigarh university, Aligarh Muslim university, Jamia Millia Islamia. इस तरीके से कुछ एग्जाम्पल्स मैंने लिखे हैं जो आपको फिल करने चाहिए। इसके साथ साथ बहुत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी होती हैं, वो भी आप यहाँ पे फिल कर सकते हो जिसमें भी आपको जाना है, ठीक है। इसके बाद बच्चों आपको कोर्स फिल करना है, ठीक है। अब एक यूनिवर्सिटी में मल्टीपल कोर्सेज भी होते हैं तो आपको सारे भरने हैं, ठीक है। जैसे आपने यहाँ पे सबसे पहले भरा ड्यू, कोर्स भरा बीकॉम, उसको आपने करा यहां से ऐड, डन हो गया। फिर दोबारा आओ इस पे, फिर भरो डीयू, फिर भरो बीकॉम ऑनर्स, फिर यहाँ पे करो ऐड, डन हो गया। फिर आ जाओ डीयू। तो जब आप यूनिवर्सिटी में आओगे तो वहाँ आपको बहुत सारे कोर्सेज आएंगे, आपको बार-बार सारे कोर्सेज भरने हैं। हमारे चैनल पे मैक्सिमम स्टूडेंट कॉमर्स के हैं, तो मैं उन्हें मैक्सिमम कोर्सेज कॉमर्स के बता रहा हूं, ठीक है, जो आपको भरने ही भरने हैं। भर देना बच्चों अच्छे तरीके से। कौन-कौन से भरने हैं? बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स अच्छे से देख लेना, इको का कोई भी कोर्स दे भर दो, बढ़िया तरीके से भर दो। बीकॉम भरो, बीकॉम ऑनर्स भरो, बीबीए भरो, बीबीए एफआईए आपको दिखाई देगा, बीबीई आपको दिखाई देगा, बीएमएस आपको दिखाई देगा। तो ये आपके मेन कोर्सेज हैं जो कॉमर्स वाले कोर्सेज हैं बच्चों, ये सारे कोर्सेज भर देना। डीयू में देखना क्या ये कोर्सेज हैं, भर दो, ठीक है। बीएचयू में देखना कौन सा कोर्स है इनमें से, भर दो। Allahabad university, Indraprastha university, Punjab university, Jawaharlal Nehru university, Chandigarh university, Aligarh Muslim university, Jamia Millia Islamia, जितनी भी और यूनिवर्सिटीज आप भरोगे उसमें इनसे रिलेटेड, इकोनॉमिक्स से related BCom, BCom honours, BBA, BBFIA, BBE, BMS, ये हमारे कॉमर्स वाले कोर्सेज हैं जो आपको भरने हैं। इसके अलावा जो होटल मैनेजमेंट वाले बच्चे हैं वो बीएचएम भर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको जर्नलिज्म मास कम्युनिकेशन में इंटरेस्ट है तो BJMC is a very good course. मैंने बहुत सारे बच्चों को अपने इस बार फिल कराया है, ये भी आप फिल कर सकते हो। Bachelors in journalism and mass communication, हमें ज़रूरत है अच्छे जर्नलिस्ट की, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये सबसे इंपॉर्टेंट फेस है, ठीक है बच्चों। तो आपको यूनिवर्सिटीज़ मल्टीपल भरनी है, ध्यान रखना, एक यूनिवर्सिटी मत भरना। सपोज आपको डीयू में जाना है, नहीं सर मुझे तो डीयू में ही जाना है, मैं और कुछ भरूंगा ही नहीं या भरूंगी नहीं, तुम नालायक हो फिर। अरे कोई गारंटी थोड़ी ना है कि वो मिलेगा या नहीं मिलेगा, अपने ऑप्शंस क्यों खत्म करते हो? अभी सिर्फ भरना ही तो है, तुम्हें बैठने के लिए थोड़ी ना कोई बोल रहा है कि उस यूनिवर्सिटी में जाओ, फिल कर दो अपने ऑप्शंस, आज से कट करना बंद कर दो भैया, मैक्सिमम ऑप्शंस तुम्हें देखने हैं, ठीक है बच्चों। तो सारी यूनिवर्सिटीज जो आपके आसपास हैं या जो आपको एक्साइट करती हैं फिल कर देना, ठीक है। इसके बाद तुम्हें क्या करना है, तुमने एक बार ये फिल कर दिया, यूनिवर्सिटी वाला पार्ट हो गया, फिर आ जाएगा बच्चों सब्जेक्ट सिलेक्शन। एक और इंपॉर्टेंट चीज कि मुझे सब्जेक्ट कौन सा सेलेक्ट करना है। तो सब्जेक्ट सिलेक्शन में बच्चों हमारे पास जो मेन सब्जेक्ट्स होते हैं वो या तो कॉम्बिनेशन बनता है English plus GT, English plus general test. Sir ये जनरल टेस्ट क्या है? देखो बच्चों, जनरल टेस्ट एक इस तरीके का टेस्ट है जिसके अंदर आपकी एप्टीट्यूड, ग्रामर, प्रोनाउंसिएशन, ये इंग्लिश, ये कॉम्बिनेशन को मैं कंबाइन करके बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये आपका एक जनरल टेस्ट है। इस तरीके का एग्जाम आपका बैंकिंग में, एमबीए एग्जाम्स में, ये सब एग्जाम्स होता है। तो जनरल टेस्ट एक ऐसा टेस्ट है जिसके अंदर आपकी बेसिक प्रिपरेशंस, बेसिक आपका माइंड कितना अच्छा काम करता है, इस तरीके की चेकिंग करी जाती है, जो कि कंपैरेटिवली इतना आसान नहीं होता। तो अगर आपको ये नहीं देखना तो आप ये वाला कॉम्बिनेशन देख सकते हो, इंग्लिश प्लस आपके तीन डोमेन सब्जेक्ट। इंग्लिश तो भरना ही है, तीन डोमेन कौन से हो सकते हैं? अगर आप कॉमर्स वाले हो तो मैक्सिमम बच्चों के अकाउंट्स, बिजनेस स्टडीज, इकोनॉमिक्स होंगे, है ना। कुछ बच्चे जहाँ पे जैसे अगर आपको इको ऑनर्स वगैरह करना है तो इस तरीके के कोर्सेज के लिए मैथ्स कंपलसरी है, तो आपको यहाँ पे मैथ्स भी रखना पड़ेगा।
ठीक है, तो मैं आपको अभी ये रेकमेंड करूंगा बच्चों कि आप अभी से अपने ऑप्शंस बंद मत करना। ठीक है, सपोज आपको बीबीए करना है तो फिर आपको ये वाला ऑप्शन चाहिए, इंग्लिश प्लस जीटी, राइट। तो आप प्लीज अभी से अपने ऑप्शंस बंद मत करना। आप सब्जेक्ट्स में छह सब्जेक्ट्स भरना बच्चों, इंग्लिश भर लेना, जनरल टेस्ट भर लेना, अकाउंट्स भर लेना, मैथ्स भर लेना, बीएसटी भर लेना, इको भर लेना। अब जो बच्चे नॉन मैथ्स हैं उनके लिए मैथ्स देना तो बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है, तो वो मैथ्स छोड़ देना। जिन बच्चों को लग रहा है कि सर हमें तो बीकॉम या बीकॉम ऑनर्स ही करना है, हमें तो जनरल टेस्ट वाले की देखनी नहीं है, हमें तो बीबीए देखना ही नहीं है, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, छोड़ देना भैया। फिर आप इंग्लिश, अकाउंट्स, बीएसटी, इको या कोई भी तीन सब्जेक्ट्स आप English, accounts, physical education, eco भर सकते हो, जो आपका मन करे वो आप भर सकते हो। जिन बच्चों को अपने सारे ऑप्शंस ओपन रखने हैं, इको ऑनर्स भी ओपन रखना है, बीबीए भी ओपन रखना है, बीकॉम भी ओपन रखना है, बीकॉम ऑनर्स भी ओपन रखना है, सब कुछ वो अभी अपने ऑप्शंस ओपन रखना चाहते हैं कि सर कोई बात नहीं, इको ऑनर्स में नहीं हुआ बीकॉम में हो जाएगा, वहां नहीं हुआ बीकॉम ऑनर्स में हो जाएगा, मैं एक पेपर सारे देना चाहता हूं। तो फिर आप ये छह सब्जेक्ट्स बच्चों फिल करोगे। कौन कौन से छह सब्जेक्ट्स हो जाएंगे? English, general test, accounts, maths, business studies, economics. ये सारे के सारे सब्जेक्ट्स जो हैं बच्चों वो आप यहाँ पे फिल कर दोगे। ठीक है बेटा, अगर आपका टारगेट सिर्फ और सिर्फ बीकॉम, बीकॉम ऑनर्स है तो फिर आपका काम इंग्लिश, अकाउंट्स या मैथ्स में से एक और कोई भी दो सब्जेक्ट से भी चलेगा। ठीक है बेटा, तो सब्जेक्ट सिलेक्शन में मैं मेरा सजेशन अगर आप लोगे, चाहे तुम पेपर भी मत देना, लेकिन एक बार भरो सारे सब्जेक्ट। ठीक है, कुछ नहीं पता होता कल तुम्हें किस चीज की जरूरत पड़ जाए, कहां तुम्हारे काम आ जाए। अभी अपने ऑप्शंस प्लीज बंद मत करो, अभी आप सारे सब्जेक्ट्स भर के चलना। ठीक है, इंग्लिश हो गया, जीटी हो गया, अकाउंट्स, मैथ्स। अगर आपका मैथ्स नहीं है तो ऑफकोर्स आप नहीं भरोगे, फिर आप इंग्लिश, जीटी, अकाउंट्स, बीएसटी को भरोगे। मैथ्स है, ऑप्शन ओपन रखना चाहते हो तो English, GT, maths, accounts, BST, eco. ठीक है, कोई और सब्जेक्ट तुम्हारे पास है तो वो भी भर देना, फिलहाल यहाँ सब्जेक्ट्स भर देना। उसके बाद तुम्हें क्या करना है, तुम्हें अपना एग्जाम सेंटर भरना है। Preference one, preference two, preference three, preference four, कि तुम कहाँ पे जाके पेपर देना चाहते हो। ठीक है, सपोज तुम यूपी में बैठे हो और तुमने लिखा कि भैया मैं तो नोएडा रहता हूं, तो मैं अपना पहला प्रेफरेंस भरूंगा नोएडा। ठीक है, फिर मैं बोलूंगा सर मेरे आसपास अब कौन कौन सी चीज़ें हैं, तो मैं देखूंगा कि मेरे आसपास मुजफ्फरनगर है तो मैं मुजफ्फरनगर भर दूंगा, मेरे आसपास सहारनपुर है मैं सहारनपुर भर दूंगा, मेरे आसपास कोई और शहर है, बरेली है या जो भी है। तुम इस तरीके से अपनी प्रेफरेंस भर सकते हो। प्रेफरेंस इसी हिसाब से बनेगी, ठीक है। पहले जो मोस्ट प्रेफरेबल हो, ये नहीं हुआ तो ये मिल जाए, ये नहीं हुआ तो ये मिल जाए, ये नहीं हुआ तो ये मिल जाए। तो प्रेफरेंस इस हिसाब से भरना कि आपको आसानी से पता रहे कि आप कहां पेपर देने जा सकते हो। ठीक है बच्चों, बस इसके बाद तुम लोगों का मैक्सिमम चीजें हो चुकी हैं। अब आपको अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। डॉक्यूमेंट में बच्चों आपके पास एक फोटो होनी चाहिए, पासपोर्ट साइज फोटो, ठीक है। आप उसको अपने फोन में क्लिक करो, ठीक है। उसके बाद आप उसका पीडीएफ बना के गूगल पे लिखो पीडीएफ टू जेपीईजी कन्वर्टर। आप अपनी फोटो को अपलोड करके जेपीईजी फाइल निकालो उसमें से, ठीक है। फिर आप उस फाइल का साइज देखो, उसका साइज थोड़ा सा बड़ा आ रहा होगा। फिर आप गूगल पे डालना compressor up to 150 KB, compressor up to 150 KB, उसमें वो फोटो अपलोड करना जेपीईजी वाली, अपनी फोटो को कंप्रेस कर लेना, ठीक है, क्योंकि आपकी जो फोटो अपलोड होनी है वो 10 से 200 केबी के बीच में होनी चाहिए। वो अपने आप कंप्रेस करके दे देगा, तुम्हें कुछ नहीं करना यार, सब कुछ गूगल पे डालना है। फोटो खींचो, पीडीएफ बनाओ, गूगल पे डालो, कन्वर्ट पीडीएफ टू जेपीईजी, जेपीईजी आ गई। फिर गूगल पे डालो कंप्रेसर अप टू डेढ़ सौ केबी, आपकी फोटो डेढ़ सौ केबी में, सौ केबी में, कोशिश करना हंड्रेड केबी तक आ जाए, आ जाएगी, रेडी हो गई। सिमिलरली एक पेज लो, उस पेज पे अपना साइन करो, बिल्कुल ब्लैंक पेज लेना व्हाइट कलर का, उस पेज पे अपना साइन करो। साइन करने के बाद इसकी फोटो खींचो, सपोज तुमने फोटो खींच ली, फोटो खींचने के बाद फिर तुम क्या करोगे, उसको फिर से जेपीजी में कन्वर्ट करो और उसको कंप्रेस करो अप टू थर्टी केबी तक। तो चार केबी से तीस केबी तक का तुम्हारा सिग्नेचर हो सकता है, फोटो इतनी हो सकती है। जब वो तुम्हारे पास आ जाए, एक को यहाँ अपलोड कर दो, एक को यहाँ अपलोड कर दो, यहाँ तुम्हारी सुंदर सी फोटो आ जाएगी और यहाँ पे तुम्हारा सुंदर सा सिग्नेचर आ जाएगा, ठीक है। तो जब तुम्हारा ये काम हो गया, फिर तुम बस वेरीफाई करो सारी डिटेल्स, रिव्यू करो, फिर वो तुम्हें बोलेगा ओटीपी भरो, तो आप वहां पे जस्ट सेंड करोगे ओटीपी। जैसे ही आप ओटीपी सेंड करोगे, उसको भरोगे, ये वाला काम भी आपका डन। फिर वो आपको ले जाएगा फीस सबमिशन पे, सीधा फीस सबमिशन पे पहुंचो। उसके बाद वो तुम्हारे से तुम्हारा बैंक पूछेगा कि भैया कौन से बैंक से आप पेमेंट करना चाहते हो, तो आपका चार पांच बैंक के ऑप्शन होंगे जो भी आपका है। लेट सपोज मेरा है सपोज आईसीआईसीआई, तो आईसीआईसीआई में जाऊंगा। उसके बाद वो मुझे बहुत सारे ऑप्शंस दे देगा, debit card, credit card, UPI, जो भी तुम करना चाहो, ठीक है। सपोज मैंने करा यूपीआई, तो आप लोग जाना यूपीआई पे। यूपीआई पे जाके फिर आपको या तो अपनी यूपीआई आईडी डालनी होगी या फिर वो आपको बोलेगा क्यूआर स्कैन कर लो, तो क्यूआर स्कैन करो बच्चों नॉर्मली अपनी डायरेक्टली, और आपका पेमेंट हो जाएगा। देखो अगर आप छः के छः सब्जेक्ट्स भर रहे हो तो शुरू के तीन सब्जेक्ट्स के तो हज़ार रुपये हो गए, उसके बाद तीन आपने और भरे तो चार सौ रुपये एक सब्जेक्ट के हिसाब से बारह सौ रुपये ये हो गए, तो बाईस सौ रुपये का तुम्हारा वहाँ पे अमाउंट आ रहा होगा जो तुम्हें क्यूआर से पे करना है और सीधा पहुंच जाएगा एनटीए के पास वो पैसा, और तुम एग्जाम में बैठने के लिए रेडी हो जाओगे। इसके बाद बच्चों तुम्हारा फॉर्म फिल हो गया पूरा का पूरा। डिटेल्स प्लीज चेक कर लेना, कोई भी गलती मत कर देना। देखो तुम्हारे तीनों ही स्टेप्स पूरे हो गए। पहले रजिस्ट्रेशन करा हमने, फिर हमने एप्लीकेशन फॉर्म भरा और फिर हमने एग्जामिनेशन फीस भर दी। दिस इज हाउ बच्चों आपका CUET का पूरा रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। मैंने बहुत डिटेल में एक एक चीज़ आपको समझाई है। अगर आप ये अपने सामने वीडियो खोल के फॉर्म भरने बैठोगे ना, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप बड़े आसानी से भर पाओगे। स्टिल अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो just let me know in comment section, मैं कोशिश करूंगा सबको जवाब देने की और सबकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की। ठीक है, ऑल द वेरी बेस्ट बच्चों। CUET वाले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। CUET की सारी डिटेल्स, जो भी चेंजेस आएंगे, जो भी एग्जाम डेट्स आएंगी, जो भी आएगा, वो सारी डिटेल्स सब उसी चैनल पे आएंगी। ठीक है, thank you so much guys for joining in, all the very best. Form जरूर फिल कर देना, अच्छे कॉलेज में एडमिशन तो लेना ही है। Okay, thank you so much.